तो दोस्तों, साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों, अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों, AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों, ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों, इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों, अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों, आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों, अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नजर आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। तो जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। ये भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी कि कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन और धमाकेदार सस्पेंस और एडवेंचर से भरपूर फिल्म रिलीज़ होने वाली है, जिसका नाम है AGHORI. तो दोस्तों अगर इस फिल्म की स्टार कास्ट की बात की जाए तो इस फिल्म में हीरो के रोल में आप लोगों को allu arjun देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इस फिल्म से जुड़ी हुई तमाम तर अपडेट से आगाह करने वाली हूँ। फिल्म की रिलीज़ डेट से लेके इस फिल्म की कहानी क्या होगी, सब कुछ जानने के लिए आपको इस वीडियो को आखिर तक देखना पड़ेगा। तो दोस्तों AGHORI फिल्म का ज़बरदस्त किस्म का जो टीजर है वो रिलीज़ कर दिया गया है, लेकिन अभी इसका कोई ट्रेलर रिलीज़ नहीं किया गया है क्योंकि अभी वो बाद में रिलीज़ किया जाएगा। अगर AGHORI फिल्म में दोस्तों बात की जाए इसकी स्टार कास्ट की, तो हमें पता है allu arjun तो इसमें हीरो के रोल में नज़र आएंगे ही। इनके साथ ही इस फिल्म में जो हीरोइन के रोल में अदा करने वाली सुपरस्टार अदाकारा हैं उनका नाम श्रुति राम कृष्णा है, जो कि इस फिल्म में हीरोइन के रोल में नज़र आएंगी। दोस्तों ये मूवी बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है और फिल्म में बहुत ज़्यादा सस्पेंस भी आपको देखने को मिलेगा। तो इस फिल्म की कहानी दोस्तों बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, लेकिन फिल्म के टीजर को देखकर इस फिल्म की कहानी के बारे में कुछ अभी तक अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि फिल्म में क्या होगा या फिल्म की कहानी क्या होगी, और ना ही इस फिल्म में अभी तक हीरोइन की कोई झलक को दिखाया गया है। लेकिन जो इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से अपडेट आई है उसके मुताबिक ये फिल्म एक दिलचस्प किस्म की कहानी पर होगी। इसमें आपको बहुत ज़्यादा, अ, फाइट सीन तो नहीं देखने को मिलेंगे, लेकिन हाँ दोस्तों इस फिल्म में एक कहानी होगी, एक बदले की कहानी दिखाई जाएगी जिसमें एक बच्चा किस तरह बड़ा होता है और फिर अपने बदले को किस तरह पूरा करता है। तो दोस्तों अगर इस फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इस फिल्म को इंडिया के जाने माने डायरेक्टर डी एस राजकुमार ने डायरेक्ट किया है। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इस फिल्म को उदय मेहता ने प्रोड्यूस किया है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको ये भी बताते चले कि ये फिल्म इंडिया के सबसे बड़े production house motion film pictures के ज़रिए से प्रोड्यूस की जाएगी। तो दोस्तों अगर इस ज़बरदस्त किस्म के बजट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई रखा गया है, यानी ये कहा जा रहा है कि इस फिल्म का बजट 500 करोड़ से भी क्रॉस कर जाएगा। अभी तक इसके बारे में कोई फाइनल बताया नहीं गया है, लेकिन अभी तक जो अपडेट आई है उसके मुताबिक यही है कि इस फिल्म का बजट 500 से भी क्रॉस कर सकता है। और अगर इस फिल्म की दोस्तों रिलीज़ डेट की बात कर ली जाए तो इस फिल्म के बारे में पहले कहा गया था कि ये फिल्म 22 दिसंबर 2023 को रिलीज़ की जाएगी, लेकिन बाद में इस फिल्म के डायरेक्टर्स की तरफ से ये बात सामने आई कि इस फिल्म को जल्द रिलीज़ नहीं किया जाएगा क्योंकि इस फिल्म पर अभी काफ़ी काम बाकी है। जो अब नई अपडेट आई है उसके मुताबिक कहा गया है कि ये फिल्म 2024 के आखिर तक देखी जाएगी, यानी 2024 के आखिर में रिलीज़ की जाएगी, उससे पहले किसी को भी देखने को नहीं मिलेगी। यह भी हो सकता है कि ये फिल्म 2025 के स्टार्ट में रिलीज़ कर दी जाए। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों एक नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।